मैं Rajender Gandhi अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम आपकी पाठ्यपुस्तक शाश्वती भाग दो कक्षा बारह के दूसरे पाठ के अभ्यास पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, संस्कृत भाषया उत्तरम लिखत, संस्कृत भाषा में उत्तर लिखो। पहला प्रश्न है, कौत्सः कस्य शिष्यः आसीत्? कौत्स किसका शिष्य था? उत्तर, कौत्सः वरतन्तोः शिष्यः आसीत्। कौत्स महर्षि वरतंतु का शिष्य था। अगला, रघु कम अध्वरम अनुतिष्ठति स्म। रघु किस यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे थे? उत्तर, रघु विश्वजित नामकम अध्वरम अनुतिष्ठति स्म। रघु विश्वजित नाम का के नाम के यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे थे। अगला, कौत्सः किमर्थम रघुम प्राप? कौत्स किस लिए रघु के पास पहुंचे? उत्तर, कौत्सः गुरु दक्षिणार्थम धनम याचितुम रघुम प्राप। कौत्स गुरु दक्षिणा का देने के लिए, धन प्राप्त करने के लिए राजा रघु के पास पहुंचे। अगला है, मंत्रकृताम अग्रणी क्या आसीत? मंत्रों का अर्थ जानने वाले ऋषियों में अग्रणी कौन थे? उत्तर, मंत्रकृताम अग्रणी महर्षि वरतंतु आसीत। मंत्रों का अर्थ जानने वाले ऋषियों में अग्रणी महर्षि वरतंतु थे। अगला है, तीर्थ प्रतिपादितर्धि नरेंद्र कथमिव आभाति स्म। सत्पात्रों को अपनी सारी संपत्ति दान देने वाले राजा रघु किस प्रकार सुशोभित हो रहे थे? उत्तर, तीर्थ प्रतिपादितर्धि नरेंद्र स्तंभेन अवशिष्ट निवार एव आभाति स्म। सत्पात्रों को अपनी सारी संपत्ति दान में देने वाले राजा रघु ठूंठ के रूप में बचे हुए निवार के पेड़ की तरह सुशोभित हो रहे थे। कहने का भाव यह है कि जिस प्रकार निवार का पेड़ अपना सब कुछ वन में रहने वाले जीवों को देकर ठूंठ के रूप में बच जाता है और फिर भी वह सुशोभित होता है, उसी प्रकार राजा रघु भी अपनी सारी संपत्ति दान करने के बाद भी निवार के पेड़ की तरह सुशोभित हो रहे थे। अगला है, चातको अपि कम न याचते। चातक भी किससे याचना नहीं करते? उत्तर, चातको अपि निर्गलित अम्बु गर्भम शरद घनम न याचते। चातक भी शरद ऋतु के उन बादलों से याचना नहीं करते जिनका सारा पानी समाप्त हो चुका है। अगला, कौत्सस्य गुरु गुरु दक्षिणात्वेन कियद्वनम देयमिति आदिदेश। कौत्स ने गुरु दक्षिणा में कितना धन देने का आदेश दिया? उत्तर, कौत्सस्य गुरु गुरु दक्षिणात्वेन चतुर्दश कोटि सुवर्ण मुद्रा देयमिति आदिदेश। कौत्स के गुरु ने गुरु दक्षिणा में चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएं देने का आदेश दिया। अगला है, रघु कस्मात् परिवादात भीतः आसीत्। रघु किस लोक निंदा से भयभीत था? उत्तर, कश्चित् याचकः गुरुप्रदेयम् अर्थं रघोः सकाशात् अनावाप्य अन्यं दातारं गतः इति परिवादात् रघु भीतः आसीत्। कोई याचक अपने गुरु को देने, धन देने के लिए रघु के पास से धन प्राप्त ना करके किसी और दानी के पास चला गया। इति परिवादा, इति परिवादात रघु भीतः आसीत्। इसी लोक निंदा से रघु भयभीत था। अगला है, कस्मात् अर्थम निष्क्रष्टुम रघु चकमे। किसके धन का हरण करने के लिए रघु ने इच्छा की? उत्तर, कुबेरात अर्थम निष्क्रष्टुम रघु चकमे। कुबेर का धन हरण करने के लिए रघु ने इच्छा की। अगला है, हिरण्मयीं वृष्टिम के शशंसु। सोने की वर्षा को किन, किसने देखा? उत्तर, हिरण्मयीं वृष्टि कोषगृहे नियुक्ता अधिकारिणः शशंसु। सोने की वर्षा को कोषागार में नियुक्त अधिकारियों ने देखा। अगला है, कौ अभिनंद्य सत्वौ अभूताम। कौन दोनों प्रशंसनीय हुए? उत्तर, रघु कौत्स च अभिनंद्य सत्वौ अभूताम। रघु और कौत्स दोनों अभिनंदनीय और प्रशंसनीय हुए। दूसरा प्रश्न है, कोष्ठकात समुचितम पदम आदाय रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्ठक से उचित पद लेकर खाली स्थान भरो। पहला है, यशसा प्रकाशय अतिथिम प्रत्युजगाम। यश से प्रकाशित राजा रघु अतिथि की ओर उठकर गए। यहाँ हम भरेंगे प्रकाश है अर्थात प्रकाशित। अगला है, मान धन अग्रयाई विषामपति तपोधनम उवाच। आत्मगौरव को ही अपना सब कुछ मानने वाले राजा ने तपस्वी कौत्स को कहा। तो यहाँ हम भरेंगे विषामपति अर्थात राजा। अगला, कुशाग्र बुद्धि, हे तीव्र बुद्धि वाले, ते गुरु कुशली।
आपके गुरु कुशल हैं। अगला, हे राजन सर्वत्र वार्तम अवेही। हे राजन, आप तो सब जगह हमारी कुशलता जानते हैं। तो वार्तम का अर्थ हो गया यहाँ पर कुशलता। अगला, स्तंभेन अवशिष्ट निवार एव आभासी। ठूंठ ठूंठ के रूप में बचे हुए निवार के पेड़ की तरह आप सुशोभित हो रहे हैं। तो यहाँ हम भरेंगे निवार है, अर्थात निवार का पेड़। अगला, हे विद्वान हे विद्वान, त्वया गुरुवे कियत प्रदेयम। आपको अपने गुरु को कितना धन देना है? यहाँ हम भरेंगे त्वयम, तुम्हारे द्वारा या आपके द्वारा। अगला है, अर्थ कार्श्यम अचिंतित्वा गुरुणा अहम मुक्त है। मेरी निर्धनता का विचार किए बिना गुरु ने मुझे ऐसा कहा है। तो यहाँ हम भरेंगे अर्थ कार्श्यम, अर्थात धन का अभाव या निर्धनता। तीसरा प्रश्न है, अधोलिखिता नाम सप्रसंगम हिंदी भाषा व्याख्या कार्य। नीचे लिखी पंक्तियों की सप्रसंग हिंदी भाषा में व्याख्या करनी है। पहला है, कोटिश्चतस्रो दश चहर। तो इसका पहले हम प्रसंग लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीय भाग से रघु कौत्स संवाद नामक पाठ से लिया गया है। व्याख्या, कौत्स महाराज रघु से निवेदन करते हुए कहते हैं, मेरे बार बार आग्रह करने पर क्रोधित हुए गुरुजी ने मेरी निर्धनता का विचार किए बिना मुझे कहा कि चौदह विद्याओं की संख्या के अनुसार चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ ले आओ। अगला है, माँ भूत परिवादन वावतार है। प्रसंग पहले के समान ही लिखना है, व्याख्या इस प्रकार होगी। राजा रघु ने कौत्स से कहा कि आप शास्त्रों के जानने वाले हैं तथा गुरु दक्षिणा देने के लिए याचना करने आए हैं। आप रघु के पास से अपना मनोरथ पूरे पूरा किए बिना किसी दूसरे दानी के पास चले गए। इस प्रकार की निंदा का प्रादुर्भाव ना हो जाए। अगला है, द्वित्राण्य हार्न हसी सोढुम अहर्न अरहन। तो प्रसंग इसका पहले जैसे ही होगा। व्याख्या, रघु ने कोष से निवेदन किया कि आप मेरी विशाल यज्ञशाला में चतुर्थ अग्नि के समान दो तीन दिन बिता सकते हैं। हे पूजनीय ब्रह्मचारी, मैं आपके प्रयोजन को सिद्ध करने के लिए प्रयत्न करूँगा। अगला है, निष्क्रष्टुमर्थुम चकमे कुबेरात। प्रसंग पहले के समान। व्याख्या, ब्राह्मण कोष ने राजा रघु के निवेदन को स्वीकार कर लिया। रघु ने भी उसकी मदद करने के लिए कुबेर से धन छीन लेने की इच्छा की।
अगला है दिदेश कौत्साय समस्तमेव। प्रसंग पहले के समान, व्याख्या, कुबेर ने रघु के आक्रमण के भय से उसके खजाने को स्वर्ण मुद्राओं से भर दिया। महाराजा रघु ने केवल चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ ही नहीं, अपितु कुबेर से प्राप्त समस्त खजाना ही कोष को सौंप दिया। अगला प्रश्न है, अधोलिखितेषु रिक्त स्थानेषु विशेष्य विशेषण पदानि पाठ्य अंशात चित्वा लिखत। नीचे लिखे रिक्त स्थानों में विशेष्य और विशेषण पद को पाठ से चुनकर लिखो। प्यारे बच्चों, ज़्यादातर पहला पद जो होता है वो विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य होता है। तो पहले पद को हम देखेंगे, अध्वरे अर्थात यज्ञ में। कैसे यज्ञ में? विश्वजिति, विश्वजिति यज्ञ में। अगला, कोश जातम, धन के कोश वाला। कैसे धन के कोश वाला? निशेष विश्राणित, जिसने अपना सब कुछ दान कर दिया है, ऐसे कोश वाला। अगला है अनुमन अनुमित व्ययस्य, जिसके व्यय का अनुमान लगाया जा सकता है। किससे? अर्घ्य पात्र, उसके अर्घ अर्घ देने वाले पात्र से। फल प्रसूति, जिसके फल और फूल आदि प्रयोग कर लिए गए हैं, किसके द्वारा? आरण्य कोपात, जंगल में रहने वाले जीवों के द्वारा। विवर्जिताय समयावेश, जिसको गर्व के आवेश ने छुआ नहीं है, अर्थात अभिमान से रहित। पांचवा प्रश्न है, विग्रह पूर्वकम समास नाम निर्देशत। विग्रह करके समास का नाम लिखिए। पहला पद है उपात विद्या, विग्रह बनेगा उपात्ता विद्या येन स, जिसने विद्या प्राप्त कर ली है या जिसके द्वारा विद्या प्राप्त कर ली गई है वह, तो समास का नाम होगा बहुब्रीहि। अगला है तपोधन, विग्रह तप एव धन यस्य स, तप ही जिसका धन है वह, समास का नाम बहुब्रीहि। अगला वरतंतु शिष्य है, वरतंतुः शिष्य है, वरतंतु का शिष्य, समास का नाम षष्ठी तत्पुरुष। अगला है महर्षि, महान च असौ ऋषि, महान है जो ऋषि, समास का नाम कर्मधारय। विहिताध्वराय, विहितम अध्वरम येन स, जिसके द्वारा यज्ञ समाप्त कर लिया गया है, तस्मई उसके लिए, समास का नाम है बहुब्रीहि। जगद एक नाथ, जगत है एक नाथ, जगत का नाथ, तो उसमें समास का नाम होगा षष्ठी तत्पुरुष। नृपति ही नृणाम पति, नरों का अर्थात मनुष्यों का पति, समास का नाम षष्ठी तत्पुरुष। अनावाप्य, न अवाप्य, ना प्राप्त करके। समास का नाम न तत्पुरुष। अगला है अधोलिखितानां पदानां समुचितं योजनं कुरुत। नीचे लिखे पदों का उचित मिलान करो। पहला पद है ते, इसका मिलान करेंगे हम स्वस्ति अस्तु, आप सबका कल्याण हो। अगला है चतस्रह दश च, चार और दस, तो मिलान किससे होगा? चतुर्दश, चौदह। अगला अस्खलित उपचाराम, मिलान होगा भक्तिम के साथ, पूर्ण निष्ठा के साथ की गई भक्ति को। अगला चैतन्यम अर्थात जागृति, मिलान किससे होगा? प्रबोधो प्रकाशो वह, जागृति और प्रकाश। कौत्स है, कौत्स कैसा था? गुरु दक्षिणार्थी, गुरु को दक्षिणा देने की इच्छा रखने वाला। द्वित्राणी, दो तीन अहानी दिन। अगला है प्रकृति प्रत्यय विभाग्य क्रियताम, प्रकृति और प्रत्यय को अलग अलग करके लिखो। पहला है अर्थी, इसमें अर्थ जमा इनी प्रत्यय है। अगला मृण्मयम, इसमें मृत धातु है और मयट प्रत्यय है। अगला शासितुः, इसमें शास धातु है और त्रिच प्रत्यय है। अवशिष्ट है, अव उपसर्ग शिष धातु और क्त प्रत्यय। उक्त्वा, इसमें ब्रू धातु है, ब्रू धातु के आदेश से हो जाता है वच और उसके साथ है कत्वा प्रत्यय। प्रस्तुतम, प्र उपसर्ग स्तु धातु क्त प्रत्यय। उक्त है, वच धातु क्त प्रत्यय। अवाप्य, अव उपसर्ग आप धातु ल्यप प्रत्यय। लब्धम, लब जमा क्त प्रत्यय। अवेक्ष्य, अव उपसर्ग ईक्ष धातु और ल्यप प्रत्यय। आठवां प्रश्न है विभक्ति लिंग वचन आदि निर्देश पूर्वकम पद परिचयम कुरुत। विभक्ति लिंग और वचन आदि का निर्देश पूर्वक पद परिचय करो। तो पहला पद है जनस्य, इसमें मूल शब्द है जन और लिंग है पुल्लिंग, विभक्ति षष्ठी और वचन है एक वचन। अगला द्वौ, मूल शब्द द्वि, ये पुल्लिंग शब्द है, प्रथमा और द्वितीय विभक्ति है और द्विवचन का प्रयोग किया गया है। तौ, इसमें मूल शब्द तद, पुल्लिंग, प्रथमा और द्वितीय विभक्ति है और द्विवचन है।
सुमेरोह, इसमें सुमेरु शब्द है, पुल्लिंग है, षष्ठी भक्ति और एक वचन का प्रयोग है। अगला है प्रातः, ये अव्यय पद है। अव्यय पद में पुल्लिंग, लिंग और विभक्ति और वचन में कोई परिवर्तन नहीं होता। अगला है सकाशात, ये भी अव्यय पद है। अगला है मे, अस्मद, अस्मद शब्द है त्रिषु लिंगेषु, ये तीनों लिंगों में एक समान चलता है, यानी कि अस्मद शब्द के रूप तीनों लिंगों में एक समान होते हैं। षष्ठी भक्ति है, एक वचन है। भूय, ये भी अव्यय पद है। अगला है वित्तस्य, वित्त शब्द नपुंसक लिंग, षष्ठी भक्ति एक वचन। अगला है गुरु नाम, इसमें गुरु शब्द है, पुल्लिंग, तृतीय भक्ति और एक वचन का रूप है। नौवां प्रश्न है अधोलिखितानाम क्रियापदानाम अन्येषु पुरुष वचनेषु रूपाणि लिखत। नीचे लिखे क्रियापदों के अन्य पुरुषों पुरुष वचनों के रूप में रूप लिखो। तो प्यारे बच्चों, यहाँ हम इसे पद परिचय के रूप में लिखेंगे, बाकी के रूप आप व्याकरण की पुस्तक में से लिखें, अन्यथा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। पहला पद है अग्रहीत, इसमें ग्रह धातु है, लुंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन है। अगला दिदेश, इसमें दिश धातु है, लिट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन है। अभूत, भू धातु, लुंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। जगाद, गद धातु, लिट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। उत्सहते, इसमें उत उपसर्ग है, सह धातु है, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन है। अर्धति, अर्ध धातु है, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन है। याचते, याच धातु, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। अवोचत, इसमें वच धातु है, लुंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। अगला है अधोलिखिता नाम पदानाम विलोम पदानि लिखत। नीचे लिखे पदों के विलोम पद लिखो। पहला पद है निशेषम, अर्थात जिसका कुछ भी शेष नहीं है, तो इसका विलोम पद बनेगा शेषम, शेष। अगला है असकृत, इसका विलोम पद बनेगा सकृत, सकृत मतलब बार बार, और इसका उल्टा बनेगा असकृत। उदाराम, उदार को, अनुदाराम अनुदार को या कठोर को। अशुभम, अशुभ को, शुभम शुभ को। समस्तम, सारा, असमस्तम इसका उल्टा होगा।
ग्यारहवां प्रश्न है, अधोलिखिता नाम पदानाम वाक्येषु प्रयोगम कुरुत। नीचे लिखे पदों का, का वाक्यों में प्रयोग करो। पहला है नृपः अर्थात राजा। वाक्य बनेगा नृपः रघु समस्तम धनम अयच्छत। राजा रघु ने सारा धन दे दिया। अगला है अर्थी अर्थात याचक। कौत्सः गुरु दक्षिणार्थम अर्थस्य अर्थी आसीत। कौत्स गुरु दक्षिणा देने के लिए, धन के लिए याचक था। अगला भासुरम चमकते हुए। रघु भासुरम स्वर्ण मुद्रा कौत्साय अयच्छत। रघु ने चमकती हुई स्वर्ण मुद्राएं कौत्स को दे दी। अगला है वृष्टि अर्थात वर्षा। सायंकाले वृष्टि अभवत। शाम को बारिश हुई। अगला है वित्तम अर्थात धन। साधूनाम तपः एव वित्तम भवति। साधुओं का तप ही उनका धन होता है। अगला है वदान्य अर्थात दानी। रामः वदान्य राजा आसीत। राम दानी राजा थे। अगला है द्विज राजा है अर्थात चंद्रमा। रात्रौ आकाशे द्विज राजः शोभते। रात्रि में आकाश में चंद्रमा सुशोभित होता है। अगला गर्व है अर्थात अहंकार। गर्व उचित न भवति। अभिमान उचित नहीं होता। अगला है घन अर्थात मेघ। वर्ष ऋतौ घन वर्षति। वर्षा ऋतु में बादल बरसता है। अगला है वार्तम कुशलता। अहम तव वार्तम इच्छामि। मैं तुम्हारी कुशलता चाहता हूँ। बारहवां प्रश्न है अधोलिखिता नाम श्लोका नाम अन्वयम कुरुत। नीचे लिखे श्लोकों के अन्वय करो। पहला है सह मृण्मय आतिथेय। अन्वय इस प्रकार होगा सह अनर्गशीलः यशसा प्रकाशः आतिथेय वीत हिरण्य हिरण्यम यत्वात् मृण्मय पात्रे अर्घ्यम निधाय श्रुत प्रकाशम अतिथि कौत्सम प्रति उज्जगाम। वह प्रशंसनीय व्यवहार वाला, यश से प्रकाशित, अतिथि का सत्कार करने वाला, सोने के बर्तन ना होने से मिट्टी के पात्र में अर्घ रखकर प्रकाशमान अतिथि कौत्स के कौत्स की ओर चल पड़ा। अगला है समाप्ति विद्येन पुरस्तात्। अन्वय इस प्रकार होगा समाप्त विद्येन मया महर्षि गुरु दक्षिणायै अभूत। विद्या समाप्त करने पर मैंने महर्षि गुरु महर्षि वरतंतु से गुरु दक्षिणा लेने के लिए प्रार्थना की। सह चिराय अस्खलित उपचाराम ताम में भक्तिम एव पुरस्ता पुरस्तात अगण्यत। लेकिन उन्होंने मेरे द्वारा पूर्ण श्रद्धा से की गई सेवा को ही गुरु दक्षिणा मान लिया।
अगला है स त्वं प्रशस्ते त्वदर्थम। अन्वय स त्वं मदीये महिते प्रशस्ते अरण्यगारे चतुर्थ अग्नि इव वसन द्वित्राणि अहानि सोढुम अर्हसि। हे अर्हन त्वदर्थम साधयितुम यावत यति। अर्थ इसका इस प्रकार होगा, आप मेरी विशाल और प्रशंसनीय यज्ञशाला में चतुर्थ अग्नि के समान दो तीन दिन रहें। हे पूजनीय, मैं आपके प्रयोजन को सिद्ध करने का प्रयास करूँगा। तेरहवां प्रश्न है, अधोलिखितेषु प्रयुक्तानाम अलंकाराणाम निर्देशम कुरुत। नीचे लिखे श्लोकों में प्रयुक्त अलंकारों का निर्देश करो। तो पहला है, यतस्त्वया ज्ञानम शेषमाप्तम लोकेन चैतन्य मिवोष्ण रश्मि। प्यारे बच्चों, इसमें उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। कैसे? पहले आप इसका अर्थ समझिए कि जैसे संसार के लोग सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार आपने अपने गुरु से सारा ज्ञान प्राप्त कर लिया है, अर्थात उन्होंने कुछ भी अपने पास नहीं रखा। तो यहाँ पर गुरु की तुलना सूर्य से और कौत्स की तुलना सांसारिक लोगों से की गई है, तो इसलिए यहाँ पर उपमा अलंकार का प्रयोग है। अगला है, शरीर मात्रेण नरेंद्र तिष्ठन्न भासी इवावशिष्ट है। केवल शरीर मात्र से हे राजा रघु आप सुशोभित हो रहे हैं, किसके समान? निवार के वृक्ष के समान, जो अपना सब कुछ देने के बाद भी ठूंठ के रूप में भी सुशोभित होता है। ऐसे आप केवल शरीर मात्र से ही निवार के वृक्ष की तरह शोभायमान है। तो यहाँ पर राजा रघु की तुलना निवार के पेड़ से की गई है, इसलिए इसमें भी उपमा अलंकार का प्रयोग है। अगला है, तम भूपतिर्भासुर हेम राशिम वज्र भिन्नम। राजा रघु ने सारी चमकदार स्वर्ण मुद्राएं मुद्राएं कौत्स को दे दी। और ये स्वर्ण मुद्राओं का जो ढेर था वो किसके समान था? सुमेरु पर्वत के समान, सुमेरु पर्वत के चौथे हिस्से के समान, जिसे वज्र से चार हिस्सों में काट दिया गया था। इस प्रकार यहाँ पर स्वर्ण मुद्राओं के ढेर की तुलना सुमेरु पर्वत के चौथे हिस्से से की गई है, इसलिए यहाँ पर भी उपमा अलंकार है।
चौदहवां प्रश्न है, अधोलिखितेषु छंद निर्दिश्यताम। नीचे लिखे श्लोकों में छंद बताइए। प्यारे बच्चों, इन तीनों श्लोकों में उपजाति छंद का प्रयोग है। उपजाति छंद वह छंद होता है जिसमें उपेंद्र वज्रा और इंद्र वज्रा, इन दोनों छंदों का प्रयोग होता है। एक ही श्लोक में दोनों का प्रयोग होता है तो उसको उपजाति छंद कहते हैं। इसलिए इन तीनों श्लोकों में उपजाति छंद का प्रयोग है। पंद्रहवां प्रश्न है, रघु कोश संवादम सरल संस्कृत भाषया स्वकीय वाक्य विशदयत। रघु और कोश के संवाद का सरल संस्कृत भाषा में अपने वाक्यों से वर्णन करो। इसका उत्तर इस प्रकार होगा, रघु विश्वजिते यज्ञ सर्वस्व दानम अकरोत्। रघु ने विश्वजित यज्ञ में सब कुछ दान कर दिया। तदा एव वर्तंतोः शिष्य कोत्सः गुरु दक्षिणार्थम धनम याचितुम रघुम उपागच्छत। तभी महर्षि वरतंतु का शिष्य कोत्स गुरु दक्षिणा में देने, गुरु दक्षिणा में देने के लिए, धन मांगने के लिए राजा रघु के पास आया। रघु मृत्तिका पात्रे अर्घ्यम आदाय कोत्सम सत्कृतवान। रघु ने मिट्टी के पात्र में अर्घ लेकर कोत्स का सत्कार किया। अतः कोत्स राज्ञे स्वस्ति कथयित्वा प्रतियातु कमा प्रतियातु कामः अभवत्। इसलिए कोस राजन आपका कल्याण हो यह ऐसा कहकर लौटने लगा। रघु द्वारात याचक अपूर्ण कामः निवृत्तः। रघु के द्वार से याचक अपनी कामना पूरे किए बिना लौट गया। इति परिवादात, इसी लोक निंदा से भीत भयभीत रघु कौत्सम अवरुद्धे, कोस को रोककर तस्य मनोर्थम अपृच्छत, उसका मनोरथ पूछने लगे। कोत्सः सर्ववृत्तांतम कथयन अवदत्। कोत्स ने सभी सारी बात बताते हुए कहा, महर्षि वर्तंतो अहम चतुर्दश विद्याम अधीतवान। महर्षि वरतंतु ने मुझे चौदह विद्याएं पढ़ाई। ततः अहम तस्मै गुरु दक्षिणायै निवेदितवान। इसके बाद मैंने उनसे गुरु दक्षिणा लेने के लिए प्रार्थना की। स मम गुरु भक्तिम एव गुरु दक्षिणाम अमन्यत। उन्होंने मेरी गुरु भक्ति को ही मेरी गुरु दक्षिणा मान लिया। मम भूय भूय निर्बंधात महर्षि रुष्ट जाता है। मेरे बार बार आग्रह करने पर महर्षि वरतंतु नाराज हो गए। स चतुर्दश विद्या परिसंख्या मय्यम चतुर्दश कोटि। उन्होंने चौदह विद्या विद्याओं की के बदले मुझसे चौदह करोड़ सुवर्ण मुद्रा उपहर्तुम आदिदेश, मुझे चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएं देने का आदेश दिया।
अतः एव धनं याचितुं भवतः समीपे आगच्छम्। इसीलिए मैं आपके पास धन मांगने आया हूँ। रघु सर्वं वृत्तान्तं श्रुत्वा कौत्साय द्वित्राणि दिनानि अतिथिरूपेण स्थातुं निवेदितवान्। रघु ने सारी बात सुनकर कौत्स को दो तीन दिन अतिथि रूप में रहने के लिए निवेदन किया। कौत्सः राज्ञः निवेदनं स्वीकृतवान्। कौत्स ने राजा का निवेदन स्वीकार कर लिया। याचकस्य मनोरथं पूरयितुं रघु प्रातः एव कुबेरम् आक्रमितुम् अचिन्तयत्। <coughs> याचक के मनोरथ को पूरा करने के लिए रघु ने सुबह ही कुबेर पर आक्रमण करने की योजना बनाई। आक्रमण भीतः कुबेरः रात्रौ एव रघो कोषागृहे सुवर्णवृष्टिम् अकरोत्। आक्रमण से भयभीत कुबेर ने रात्रि में ही रघु के कोषागार में सोने की बारिश कर दी। रघु उदार भावात् समस्तम सुवर्ण राशिम कौत्साय अयच्छत। रघु ने उदार भाव से सारी स्वर्ण मुद्राएं कौत्स को दे दी, परंतु कौत्सः केवलम चतुर्दश कोटि ही मुद्रा एव गृहीत्वा गतवान्। परंतु कौत्स केवल चौदह करोड़ स्वर्ण मुद्राएं ही लेकर चला गया। एवं उदार रघु निर्लोभः कौत्सः च द्वौ एव जगति धन्यम अभवताम। इस प्रकार उदार रघु और निर्लोभी, यानी कि जिसको लोभ ना हो, ऐसा कौत्स दोनों ही संसार में धन्य हुए, प्रशंसनीय हुए। प्यारे बच्चों, इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य कर लें। धन्यवाद। आप सबका कल्याण हो।